दो अक्टूबर को महात्मा गांधी की जयंती होती है। साथ ही साथ पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की भी जयंती होती है। संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने 2007 में गांधी दिवस, गांधी जयंती के अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में नामित किया। दो अक्टूबर को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व बनेगा। इसके लिए एनटीसीए ने नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ने मंजूरी दे दी है। तो अब इसका जो प्रोसेस है, अगला प्रोसेस वो शुरू हो जाएगा बहुत जल्द। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य भारत का पचपनवा वन्यजीव जो बाघ अभ्यारण्य है, टाइगर रिजर्व है, बन जाएगा। जीएसटी सहाय ये क्या है? तो एक पोर्टल है, एक प्लेटफॉर्म है इनवाइस फाइनेंसिंग लोन्स के लिए, वित्तीय स्थिरता के लिए, सशक्तिकरण के लिए, किसके? एमएसएमई के। एमएसएमई क्षेत्र भारत के लिए संजीवनी है, न सिर्फ रोजगार के क्षेत्र में बल्कि भारत को विश्व की आर्थिक महाशक्ति बनाने के लिए। तो सिडबी द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। प्रश्न पूछेगा नीति आयोग के द्वारा, सिडबी के द्वारा, आरबीआई के द्वारा या वित्त मंत्रालय के द्वारा, ये चार ऑप्शन आ जाएँगे। तो सिडबी याद रखिएगा, जीएसटी सहाय एमएसएमई के लिए सिडबी द्वारा। 2018 everyone is a hero, पहले भी चर्चा हो गई है। इस फिल्म का पूरा नाम है दो two thousand eighteen everyone is a hero. Malayalam film है, केरल की। 100 करोड़ का आंकड़ा सबसे तेज पार करने वाली ये मलयालम फिल्म है। छियानबेवें ऑस्कर जो पुरस्कार होंगे उसमें भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में इसको भेजा गया है। 2018 everyone is a hero को। एशियन गेम्स 2023 मंगोलिया के खिलाफ, ध्यान रखिएगा, नेपाल ने एक तो रिकॉर्ड बनाया 300 के पार स्कोर बनाने का टी ट्वेंटी क्रिकेट में। इसी मैच में ये दरअसल मंगोलिया के खिलाफ था, एक अत्यंत ही कमजोर एकदम नौसिखिया टीम। तो इसके खिलाफ दो खिलाड़ियों ने बहुत जबरदस्त रिकॉर्ड बनाया है। तो दीपेंद्र सिंह एरी और कुशल मल्ला ने। दीपेंद्र सिंह एरी जो नेपाल के क्रिकेटर हैं, नौ गेंदों पर इन्होंने पचासा मार दिया और शतक मार दिया। इसके पहले ये रिकॉर्ड जो पहला विश्व कप था टी ट्वेंटी विश्व कप, उसमें युवराज सिंह ने इंग्लैंड के खिलाफ, जिसमें छह छक्के छह गेंदों पे लगाए थे उन्होंने, तो बारह गेंदों पे पचासा बनाया था। वो रिकॉर्ड अब जाके ध्वस्त कर दिया है दीपेंद्र सिंह एरी ने, युवराज सिंह के बारह गेंदों पर पचास रन के रिकॉर्ड को तोड़ करके। कुशल मल्ला भी नेपाल के ही हैं, इन्होंने शतक लगा दिया, चौंतीस गेंदों पे शतक ठोक दिया। टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे जो तेज है शतक इन्होंने बना दिया है। इसके पहले ये रिकॉर्ड डेविड मिलर दक्षिण अफ्रीका के और रोहित शर्मा भारत के, इनकी इन दोनों के नाम था। दोनों ने पैंतीस पैंतीस गेंदों पे शतक लगाया था। कुशल मल्ला ने ये दोनों रिकॉर्ड, कुशल मल्ला और दीपेंद्र सिंह एरी दोनों ने तोड़ दिए।
कोनोकॉर्पस ये एक वृक्ष है, बटन मैंग्रोव है, मैंग्रोव झाड़ी है एक प्रकार की ये। गुजरात सरकार द्वारा इनके रोपण पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। पर्यावरणीय अध्ययनों के बाद ये पता चला है कि कोनोकॉर्पस ये जमीन के अंदर जल में घुल करके न सिर्फ जल को प्रदूषित करती है बल्कि स्वास्थ्य की दृष्टि से खासकर जो सांस संबंधी बीमारी है इनको फैला रही है। तो इसी को दृष्टिगत पर्यावरणीय व स्वास्थ्य हानिकारक देखते हुए कोनोकॉर्पस के रोपण पर गुजरात सरकार द्वारा प्रतिबंध लगा दिया। इस पौधे के बारे में पूछ सकता है। सरना कोड जो कि सरना धर्म से संबंधित है। सरना धर्म झारखंड के जो आदिवासी समूह हैं, देखिए आदिवासियों के अंदर धार्मिक भावनाएं बहुत प्रबल हैं। आप जाएंगे आदिवासियों के बीच तो हर एक आदिवासी कबीले में आपको एक देवता वहां पर मिल जाएगा। तो ये मुख्यतः प्रकृति की पूजा करते हैं। इनके यहाँ आप देखोगे वर्षा के देवता जो आप वेदों में पढ़ते हैं, वेदों का जो दरअसल पूरी तरीके से पालन करते हैं तो कहीं ना कहीं आदिवासी करते हैं अगर धार्मिक दृष्टि से देखा जाए तो। तो वो प्रकृति की पूजा करते हैं, पर्वतों की पूजा करते हैं, वर्षा का उनका देवता होता है। तो उनका एक ये धर्म सरना धर्म के नाम से झारखंड सरकार ने, चूंकि ये पॉलिटिकल हो गया है पूरा, तो सरना धर्म को इसका कोडिफिकेशन किया 2021 में झारखंड के विधानसभा द्वारा इसको पास किया गया। अभी फिर से ये चर्चा में है, चूंकि चुनाव आने वाला है तो झारखंड की गवर्नमेंट सक्रिय हो गई है और प्रधानमंत्री के एक पत्र लिखा है कि सरना धर्म कोड को स्वीकृति प्रदान करें। तो झारखंड सरकार का प्रस्ताव है राज्य में आदिवासी समुदायों के लिए सरना धर्म कोड को स्वीकृति प्रदान करने के लिए। ठीक, तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।